हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil teacher में। जैसे कि आप सभी को पता है कि CTET के फर्स्ट टू शिफ्ट का पेपर हो चुका है और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ 28 और 29 दिसंबर को जो हमारे पेपर टू में साइंस के इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पे पूछे गए और साथ ही साथ एक तरीके से एक शॉर्ट एनालिसिस मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि किस लेवल का आपका पेपर पूछा जा रहा है और कितने लेवल की तैयारी आपको करनी है अगर आपकी अगले शिफ्ट में परीक्षा है। साथ ही साथ अगर आप लोग यहाँ पे तैयारी कर रहे हैं और जैसे कि आपको पता है कि 9 जनवरी से अगले शिफ्ट की परीक्षा है और अभी आपके पास टाइम है और अगर आप अभी भी तैयारी करना चाहते हैं बहुत अच्छी तरीके से तो CTET परीक्षा के जो पेड नोट्स हैं इस नंबर पे आपको अवेलेबल हो जाएंगे। आप इस नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। साथ ही साथ जो लास्ट ईयर के सीबीटी बेस्ड क्वेश्चन है उनके सोल्यूशन के साथ आपको यहाँ पे पेड फॉर्म में अवेलेबल है। अब देखिए, सबसे पहले एक शॉर्ट अगर मैं रिव्यू आपके सामने करूँ कि आपके पेपर का लेवल क्या आ रहा है, तो देखिए पेपर वन और पेपर टू के लेवल में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ज़मीन आसमान का फ़र्क मतलब जितने भी कैंडिडेट्स अभी यहाँ पे बात हुई है पेपर टू के रिगार्डिंग, तो देखिए पेपर टू का रिगार्डिंग अगर यहाँ पे देखा जाए, चाहे सोशल साइंस चाहे साइंस का एरिया, दोनों का लेवल जो है वो काफ़ी हाई यहाँ पे बताया जा रहा है। अब देखिए कई सारे इजी क्वेश्चन को भी काफ़ी यहाँ पे टफ बना के आप लोगों के सामने दिया जा रहा है। अगर आपके जो कॉन्सेप्ट है वो अच्छी तरीके से स्ट्रॉन्ग नहीं है तो आप लोगों को क्वेश्चन करने में बहुत डिफिकल्टी आ सकती है। तो देखिए पहले तो ये कि आपको डरना नहीं है और दूसरा ये कि अपने माइंड में ये चीज़ लेके नहीं चलनी कि पेपर हम कर लेंगे, क्योंकि आगे आने वाले शिफ्टों में जो आपके पेपर का लेवल हो सकता है वो और भी अप हो सकता है, या फिर अगर यही लेवल भी रहता है तो भी ये लेवल काफ़ी अच्छा खासा हाई देखा गया है। इसके अलावा देखिए अगर हम टॉपिक की बात करें कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछे गए, क्योंकि कहीं ना कहीं हमें कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक का बंच मिल जाता है अगर हमें पता होता है। तो देखिए सबसे पहले तो हमें एक टॉपिक यहाँ पे पूछा गया, एसिड बेस इंडिकेटर जो है, इंडिकेटर से रिलेटेड क्वेश्चन आया था, जो कि चाइना रोज लीफ इंडिकेटर का यहाँ पे क्वेश्चन था। तो देखिए एसिड बेस वाले चैप्टर से जितने भी इंडिकेटर होते हैं वे सारे आप पढ़ लीजिएगा। इंडिकेटर का मैच द फॉलोइंग, इंडिकेटर का fill in the blanks, indicator का आपका स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आपका आपके सेट में पूछा जा सकता है। इसके अलावा विटामिन की जो डेफिशिएंसी है बी सी डी, इससे रिलेटेड डेफिशिएंसी डिजीज से रिलेटेड क्वेश्चन आया है, तो देखिए आप विटामिन के टॉपिक को भी अच्छे से कर लीजिएगा। एक टॉपिक यहाँ पे सॉइल का देखा गया जो कि लूमी सॉइल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है, ये आपके द्वारा बताया गया था। इसके अलावा ओजोन लेयर का भी जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको साइंस के सेट में यहाँ पे देखने को मिला है। अब देखिए इसके अलावा यहाँ पे हमें प्लेन मिरर का एक न्यूमेरिकल भी पता चला है कि प्लेन मिरर का यहाँ पे एक न्यूमेरिकल हमसे पूछा गया था। तो देखिए अगर हम पिछले सेट्स की बात करें, पिछले ईयर्स की बात करें, तो जो न्यूमेरिकल होते थे वो काफ़ी ईजी थे।
बट इस बारी न्यूमेरिकल को थोड़ा सा ज़्यादा अप बनाने के लिए यहाँ पे चीज़ें घुमाई गई हैं। न्यूमेरिकल की लैंग्वेज एक कैंडिडेट ने यहाँ पे शेयर की, जिसमें ये बताया गया है कि दो जने हैं यहाँ पे, रमन और रेखा, जो कि प्लेन मिरर के सामने खड़े हैं और रमन जो है वो अपने रिफ्लेक्शन से यानी कि प्रतिबिंब से 100 मीटर की दूरी पे है। तो देखिए अपने जो रिफ्लेक्शन से अगर 100 मीटर की दूरी पे है तो वो मिरर से कितने दूर होगा, वो मिरर से 50 मीटर की दूरी पे होगा। क्यों? क्योंकि जो आपका ये रमन है इसके बीच में यहाँ पे प्लेन मिरर होगा और यहाँ पे उसकी प्रतिबिंब होगी। तो देखिए ये अगर पूरा 100 मीटर है तो ये प्लेन मिरर से कितना दूर खड़ा है, ये 50 मीटर दूर खड़ा है। तो ये आपको ये चीज़ बेसिक पता होनी चाहिए। साथ ही साथ रेखा जो है वो अपने प्रतिबिंब से आपका 60 मीटर दूर खड़ी है, यानी कि प्लेन मिरर से ये 30 मीटर दूर खड़ी है। अब यहाँ पे बोल रखा है कि ये जो आप रमन है, ये रमन क्या कर रहा है, ये मिरर की तरफ जा रहा है और रेखा जो है मिरर से दूर जा रही है। अब देखिए इसके आगे इससे संबंध से रिलेटेड यानी कि इससे रिलेशन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था, तो इतना ही हमें पता चल पाया है। साथ ही साथ यहाँ पे जो हमारा स्टार्च टेस्ट होता है यानी कि जो आयोडीन टेस्ट होता है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया। इसका जो प्रोसेस है उस प्रोसेस में इनमें से कौन सा स्टेप नहीं होगा, यानी कि इनमें से कौन से स्टेप को हम नहीं करते यहाँ पे आयोडीन टेस्ट में, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था। साथ ही साथ फ्रिक्शन का सीक्वेंस, हमें पता है फ्रिक्शन तीन तरीके के होते हैं, एक होता है रोलिंग, एक होता है स्टैटिक, एक होता है स्लाइडिंग। अब देखिए तीनों का ही यहाँ पे आपको सीक्वेंस पूछा गया था कि कौन सा सबसे ज़्यादा होता है, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद, इस तरीके से आपको इसे इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर में लगाना था। साथ ही साथ यहाँ पे प्लेन मिरर के अलावा हम लोगों को यहाँ पे कॉन्केव मिरर का भी क्वेश्चन देखने को मिला। कॉन्केव और कॉन्वेक्स मिरर भी आप अच्छे तरीके से कर लीजिएगा क्योंकि लाइट वाले चैप्टर में आपको ये चीज़ें देखने को मिलती है। साथ ही साथ फिजिकल केमिकल चेंज से भी क्वेश्चन देखने को मिला। इसके अलावा गैलीलियो साइंटिस्ट इनसे रिलेटेड भी एक क्वेश्चन बताया गया है, बट एग्जैक्टली क्वेश्चन का पता नहीं चल पाया, तो इस टॉपिक को आप पढ़ लीजिए। इसके साथ साथ रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल चेंज, रिवर्सिबल जो रिवर्स हो जाते हैं, इरिवर्सिबल जो आपके रिवर्स नहीं हो पाते, वो वाले चेंजेस से भी रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए। साथ ही साथ अगर आप आगे देखें तो यहाँ पे हम लोगों को जो आपके प्रिजर्वेशन ऑफ फूड है, फूड को हम किस तरीके से प्रिजर्व करेंगे, किस तरीके से ख़राब होने से बचा सकते हैं, इससे रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिला। और एक यहाँ पे हमें कंडीशन पूछा गया कि हमें स्पीड ऑफ लाइट जो है एयर में मैक्सिमम अगर हमें करनी है तो उसके लिए हमें क्या कंडीशन देनी पड़ेगी, और ऑप्शन कुछ दिए हुए थे। अब देखिए ऑप्शन एक से ज़्यादा थे, कई क्वेश्चन में मैच द फॉलोइंग था, कई क्वेश्चन ईजी दिखते हुए भी काफ़ी लेंदी स्टेटमेंट वाइज पूछे गए थे, तो टाइम कंज्यूमिंग पेपर था काफ़ी। साथ ही साथ यहाँ पे प्लांट के रूट्स से रिलेटेड एक मैच द फॉलोइंग देखने को मिला।
और इसके अलावा यहाँ पे यहाँ एक क्वेश्चन यहाँ पे वेलोसिटी टाइम ग्राफ का भी देखने को मिला। तो देखिए वेलोसिटी टाइम ग्राफ के अलावा एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ हो गया, ये जितने भी आपके ग्राफ बनते हैं, चाहे वो रेस्ट का ग्राफ हो गया, ये सारे ग्राफ आप अच्छे तरीके से करके जाइए, आपके सेट में कोई सा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। साथ ही साथ यहाँ पे डिस्टिल वाटर का भी क्वेश्चन देखने को मिला। अब देखिए ये एनालिसिस का फ़ायदा क्या होता है। एनालिसिस का फ़ायदा ये होता है कि अगर आप अभी प्रिपरेशन में आप कंप्लीट तरीके से तैयार नहीं है, पर आपको यहाँ पे कुछ ऐसे टॉपिक मिल जाते हैं जिससे आप एक आइडिया लगा सकते हैं कि ये ये टॉपिक तो हमें कवर करनी है। और देखिए वैसे तो कोई भी ऐसा फिक्स टॉपिक नहीं है कि इनके पेपर में यही आया है तो आपके पेपर में भी यही आएगा। देखिए आपको सिक्स टू एट्थ क्लास की एनसीईआरटी को सिर्फ पढ़ना नहीं है, बहुत डीपली पढ़ना है, क्योंकि पेपर का लेवल बहुत अच्छा खासा यहाँ पे बना के दिया जा रहा है। ऐसा ना हो कि आपने टॉपिक तो पढ़ा हो बट फिर भी आपसे क्वेश्चन नहीं हो पा रहा। तो आपको टॉपिक के साथ साथ डीप अंडरस्टैंडिंग रखनी है। जो लास्ट ईयर के सीबीटी क्वेश्चंस हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए। अब डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आएंगे कि इनमें से कौन सा आपका इंडिकेटर है पहचानिए, डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन अब बहुत कम ऐसे देखने को मिलेंगे। सेट में एक या दो क्वेश्चन डायरेक्ट हैं और सारे डीप और काफ़ी लेंदी क्वेश्चन यहाँ पे पूछने को मिल रहे हैं, चाहे आप न्यूमेरिकल देखो, चाहे आप थियोरेटिकल क्वेश्चन देखो। और साथ ही साथ पेपर टू का लेवल यहाँ पे अप है। पेपर टू का लेवल आपका पिछले साल से भी यहाँ पे अप दिया गया है। अब आगे आने वाले सेट में देखते हैं कि लेवल क्या रहेगा। बाकी आप इन टॉपिक्स को तो आप अपने एग्जाम से पहले तैयार कर लीजिएगा। अभी मुझे थोड़ा सा अभी अपनी हेल्थ कंडीशन में हल्का सा ध्यान देना है। इसके बाद मैं आप लोगों की एक मैराथन क्लास लेके आऊँगी नौ जनवरी से पहले, जिसके अंदर मैं ये सारे टॉपिक आपके कवर कर दूँगी। चलिए इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगली वीडियो में। इसके अलावा अगर आपको CTET परीक्षा के कंप्लीट हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं जो कि आपको स्क्रीन में दिख रहा है, nine four double one double nine seven five nine one. तो आपको यहाँ पे कंप्लीट डिटेल मिल जाएगी कि आपको कितना अमाउंट पे करना है। इसमें आपको नोट्स प्लस सीबीटी दोनों चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगी। इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। आप मेरे साथ टेलीग्राम ग्रुप पे भी जुड़ जाइए जिसमें आपको डे टू डे अपडेट यहाँ पे मिलता रहेगा। अब मैं आपसे मिलूंगी अगली वीडियो में और जल्द ही आपकी साइंस की मैराथन भी आएगी और सोशल साइंस के एनालिसिस वीडियो भी मैं जल्दी ही शेयर करूँगी। Bye bye, take care.